हेलो फ्रेंड्स, दोस्तों, हमारा देश शुरू से ही एक कृषि प्रधान देश रहा है, जिसके कारण हमारे देश में पशुपालन की संख्या में दिन प्रतिदिन बढ़ोतरी होती जा रही है और इसी कारण cattle feed यानी पशु आहार की मांग में बढ़ोतरी होना भी जायज़ है, जिसके कारण हमारे देश में उच्च क्वालिटी के cattle feed की मांग भी दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है। जानकारों का मानना है कि भारत में अभी भी ऐसे बहुत सारे किसान हैं जो कि cattle feed का उपयोग नहीं करते हैं, जिसका खास कारण लोगों को प्रोसेस्ड फीड के प्रति कम जागरूकता होना है। लेकिन इसकी मांग में बढ़ती दर के अनुसार आने वाले समय में इसकी मांग 200 प्रतिशत तक बढ़ सकती है, जिससे ये अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि इस व्यापार में पूंजी लगाई जा सकती है। अब बात करते हैं cattle feed की मार्केट डिमांड क्या है। दोस्तों, हमारे देश में फ़िलहाल cattle feed का इस्तेमाल ज़्यादातर हरियाणा, पंजाब, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, तमिलनाडु आदि राज्यों में होता है। लेकिन जिस प्रकार हमारे देश में दूध की मांग बढ़ती जा रही है, उसे देखते हुए पशुओं को भी अधिक दुधारू बनाने के लिए उन्हें उन्नत प्रकार का cattle feed देना बहुत ही ज़रूरी होता जा रहा है। एक रिपोर्ट के मुताबिक भारत में आने वाले दिनों में cattle feed का उद्योग दोगुना होने वाला है, क्योंकि मौजूदा हालात में cattle feed की जितनी उत्पादन होती है उससे लगभग दोगुनी इसकी मांग है, जिससे ये साफ पता चलता है कि इस बिजनेस में नए उद्यमियों के लिए काफ़ी अच्छा समय है। अब बात करते हैं cattle feed के मांग में बढ़ोतरी के कारण क्या हैं। इतना तो सभी जानते हैं कि विदेशी नस्लों से हर पशुपालक को अधिक फायदा होता है, क्योंकि हर तरह से विदेशी नस्ल के देसी के मुकाबले बेहतर होती है। यदि गाय हो तो वह दूध अधिक देती है, मुर्गी हो तो अंडे देती है, और इसी प्रकार लगभग सभी पशुओं का यही हाल है। और यही सबसे बड़ा कारण है कि उन्नत तथा प्रोटीन युक्त cattle feed में काफ़ी बढ़ोतरी आई है। हरियाणा में कई डेयरियां विदेशी नस्लों की संख्या को बढ़ावा दे रही हैं, जिन्हें सामान्य चारे के साथ vitamins, minerals, amino acid, protein और प्रोबायोटिक्स जैसे फीड सप्लीमेंट्स दिए जाते हैं। दोस्तों, अब बात करते हैं कि पशु आहार लगाने के लिए हमें कौन सी मशीनरी की आवश्यकता होती है। इसमें आपको कुछ हाथ से चलने वाले उपकरण चाहिए। पशु आहार मिलाने के लिए 100 किलो की क्षमता वाला मिक्सर चाहिए। दाने, चारा पीसने के लिए ग्राइंडर चाहिए, भाप मापक यंत्र चाहिए, बैग को सिलने वाली मशीन चाहिए, पल्वराइजर चाहिए या 10 हार्स पावर मोटर के साथ स्टार्टर चाहिए। पशु आहार बनाने के लिए कच्चा माल, गेहूं का भूसा, धान का भूसा, चने के छिलके, गुड़, चावल और मक्के के मोटे टुकड़े, सूखा गन्ना, सूखे भुट्टे की डंठल, डी ऑयल्ड केक, अनाज, चोकर, खलियां, दाल चुनिया, खनिज पदार्थ आदि cattle feed को बनाने के लिए इस्तेमाल होता है। पशु आहार बनाने की विधि। Cattle feed बनाने के लिए सबसे पहले ज़रूरी रॉ मटेरियल्स को मिक्सर मशीन में डालकर मिक्स कर लिया जाता है। इसके बाद मिक्स किए हुए रॉ मटेरियल को बारीक पीसने हेतु ग्राइंडर मशीन में डाल दिया जाता है और जब रॉ मटेरियल बारीक हो जाता है, तब उस रॉ मटेरियल को निकालकर दूसरे बर्तन में रख लिया जाता है। इसके बाद cattle feed मेकिंग मशीन के होपर में डाला जाता है और मशीन को ऑन कर दिया जाता है। इसके बाद cattle feed मशीनरी स्वतः पशुओं का चारा बनाकर निकाल देती है। अब आपने जब cattle feed बना ली तो अब सवाल आता है कि पशु आहार की मार्केटिंग कैसे और कहाँ करें। दोस्तों, जो पशु आहार आपने बनाया, उस पशु आहार को आप अपने आसपास के डेयरी फार्म वालों को बेच सकते हैं। इसके अलावा अगर आप गांव देहात में निवास करते हैं तो आप अपने गांव में भी जो लोग पशु को दूध के लिए रखे हुए हैं उनको सेल कर सकते हैं। साथ ही आप अपने मार्केट में दुकानदारों को होलसेल रेट में बेच सकते हैं। आप अपनी कंपनी का लोगो अपने बैग पर छपवा सकते हैं, जिससे आपका प्रचार प्रसार होता रहेगा। अब बात करते हैं पशु आहार में होने वाले खर्च की। इस उद्योग को लगाने के लिए आपको तीन से पाँच लाख रुपए की पूंजी लगानी होगी। कच्चा माल आपको बाजार में बारह से पंद्रह रुपए किलो के हिसाब से मिल सकता है। ये उद्योग लगाने के लिए आपको पाँच से दस कर्मचारी भी रखने पड़ेंगे। पशु आहार बनाने वाली मशीनें आप बाजार से या इंडिया मार्ट की वेबसाइट से ऑनलाइन भी खरीद सकते हैं। वेबसाइट का लिंक हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। पशु आहार उद्योग की आवश्यक बातों को ज़रूर ध्यान रखें। इस उद्योग को वहाँ लगाना चाहिए जहाँ पर लोगों के पास ढेर सारे पशु हों। इस उद्योग को चलाने के लिए बिजली की बहुत ज़रूरत है, इसलिए बिजली की अच्छी आपूर्ति उस जगह पर होनी चाहिए। निर्मित पशु आहार आपको बीस रुपए तक आसानी से बिक जाता है। दोस्तों, आप एक मैन्युफैक्चरर हैं और आपको अगर तीन से चार रुपए भी मुनाफा होता है तो ये काफ़ी अच्छा मुनाफा होता है। ये उद्योग उस स्थान पर लगाना चाहिए जहां पर गेहूं, चावल, मक्का, जौ, भूसी जैसा कच्चा माल आसानी से प्राप्त हो जाए। मुख्यतः इस तरह के उद्योग ग्रामीण कस्बों के पास लगाए जाते हैं। वहां पर कच्चा माल भी आसानी से प्राप्त हो जाता है और ग्राहक भी आसानी से मिल जाते हैं। तो दोस्तों, आपको हमारा वीडियो कैसा लगा, आप इस बारे में हमें नीचे कमेंट करके और वीडियो को लाइक करके ज़रूर बता सकते हैं।